जय जय राम, जय सिया राम, jay ho बागेश्वर धाम सरकार। मेरे प्यारे सभी भक्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि सात लवंग बस जला देना आपका बड़ा से बड़ा दुश्मन भी घुटने टेक देगा। आपको यह उपाय करने से आपको शक्ति प्रदान करेगा, दुश्मन पर विजय प्राप्ति होगी, धन धान तथा सुख समृद्धि का भी फायदा दिखेगा। यह जो उपाय है बहुत ही असरदार तरीका है। यदि आप इस उपाय को करते हैं तो अवश्य ही आपको धन संपत्ति तथा आपको दुश्मन पर विजय प्राप्ति होगी। इस वजह से आप इन उपाय को जरूर करें। लेकिन हम चाहते हैं कि यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जय जय राम, जय सिया राम या बागेश्वर धाम सरकार जरूर लिखें। पहला उपाय है सुख समृद्धि के लिए। यदि आपके घर में सुख शांति नहीं बनती है, समृद्धि नहीं है, तो बस आपको इस उपाय को शनिवार के दिन या रविवार के दिन इस उपाय को करना है। तो करना क्या है, आपको पांच लवंग लेना है और पांच लवंग उसके बाद से तीन जो है कपूर, पांच लवंग तीन कपूर, उसके बाद से आपको लेना है तीन बड़ी इलायची। तीनों को एक साथ ले करके यदि आप पूजा स्थान पे यदि आप एक साथ जला देते हैं, जलाने के बाद आप इसका जो धुआं निकलता है उस धुएं को पूरे अपने घर में, पूरे अपने कमरों में दिखाइए या और बचा हुआ राख को आप इसके मुख्य द्वार पर छींट दीजिए या इस बची हुई राख को पानी में घोल करके आप जो मुख्य द्वार पर छींट देते हैं, इसका करने से बस आपके घर में सुख समृद्धि का प्रभाव कुछ ही दिनों के अंदर दिखाई देने लगेगा। इस उपाय को सप्ताह में कम से कम एक बार यदि आप करते हैं तो बहुत ही जल्दी यह आपके जीवन में असर छोड़ने लगेगा। दूसरा नंबर की बात है, यदि आप दुश्मन से परेशान हो, दुश्मन आपको बहुत परेशान करता है, आपको जान का भय है, तो आप अपने दुश्मनों पर विजय प्राप्त करना चाहते हैं, दुश्मन की बुद्धि बदलना चाहते हैं, तो बस आपको इस उपाय को करना है। मंगलवार के दिन बस आपको बजरंग बाण का पाठ करना है या उसके साथ साथ आप जो है सात लवंग और एक कपूर को जला दें और बची हुई राख को तिलक लगा ले। बस जैसे ही आपका दुश्मन आपके तिलक को देखेगा उसके दिमाग में कुछ सद्बुद्धि प्राप्त होगी और धीरे-धीरे उसका विचार भी बदलने शुरू हो जाएंगे और बस आप पर वह कुछ भी ऐसा जो है प्रभाव नहीं करेगा जिससे आप अपने दुश्मनों पर हावी हो सकेंगे। तीसरा नंबर की बात है, यदि आप ज़्यादा परेशान रहते हो, दुश्मन आपको ज़्यादा परेशान करते हो, घर का पड़ोसी हो या कोई रिश्तेदार हो जो आपको ज़्यादा परेशान करता हो, तंग करता हो, तो बस आपको उसको बस में करना है, उसको हावी पड़ना है। तो आपको करना क्या है, कपूर लीजिए और कपूर ले जा करके आपको पीपल के नीचे नीचे जा करके अपने इष्ट देव का ध्यान करें। उसके बाद से कपूर जलाइए। कपूर जलाने के बाद एक एक लवंग, एक एक लवंग करके उसमें डालना, इक्कीस लवंग को डालना है। और जब जब आप जो लवंग को डालते हैं तब तब आप दुश्मन का नाम ले, लेकिन याद रखिए इस उपाय को करते वक्त कोई देखे नहीं।
यदि आप प्रातः काल में ब्रह्म मुहूर्त में करते हैं या रात के समय में करते हैं ताकि कोई देखे नहीं, किसी का नजर नहीं पड़े, तो आपका यह काम अवश्य ही सफल होता है। जब जब आप जो लवंग डालेंगे अपने दुश्मन का नाम जरूर लीजिएगा। बस यदि आप इस उपाय को करते हैं तो आपका दुश्मन आप पर कभी भी हावी नहीं हो पाएगा। अगला नंबर की बात है कि यदि आप तनाव में रहते हैं, आपकी मानसिक स्थिति बहुत ही खराब रहती है, घर में लड़ाई झगड़ा होता है, प्रतिदिन ऐसा काम होता है, तो आपको करना क्या है, प्रतिदिन यदि आपको कपूर और लवंग यदि अपने घर पर पूजा स्थान पर यदि आप जलाते हैं, एक कपूर या एक लौंग लेकर के बस जिस समय आप पूजा करते हैं या कपूर जलाते हैं तो उसी समय एक लवंग डाल देते हैं, तो आपके घर के सारे जो तनाव वाले मानसिक तनाव की स्थिति जो रहती है धीरे धीरे कुछ समय में समाप्त हो जाएगी। अगला नंबर की बात है, यदि आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा ज़्यादा हो गई हो, भूत प्रेत पिशाच चुड़ैल, इन सबों का यदि आपके जीवन पर प्रभाव दिखाई दे रहा है और आप बहुत अधिक परेशान हो गए, जिसकी वजह से आपके घर में लड़ाई झगड़ा, परिवार में कलह होता है, सुख शांति क्षीण हो गई रहती है, तो आपको इस उपाय को करना है। पांच लवंग लीजिए, पांच लवंग लेने के बाद आपको उसके साथ में कपूर लीजिए और उसके साथ में तीन हरी इलायची, पांच लवंग, एक कपूर और तीन हरी इलायची, बस इसको जला दें। जैसे ही जलाएंगे आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार धीरे-धीरे होने लगेगा। घर में जो सभी लोगों की अच्छी खासी सेहत नहीं रहती थी उन सबों का सेहत भी धीरे-धीरे सुधरने लगेगा, घर का माहौल बदलने लगेगा। लेकिन याद रखें, इस उपाय को कम से कम सप्ताह में दो बार करना है। यदि इस उपाय को सप्ताह में दो बार करते हैं तो आपके घर से नकारात्मक शक्तियों का छुटकारा हो जाएगा। अगला नंबर की बात है, यदि आप अपने जीवन में तेजी से आगे बढ़ना चाहते हैं, बहुत अधिक तंगी आ गई हो जिसकी वजह से जल्द ही बस आपको आगे बढ़ना है, अचानक आपको धन की लाभ करना चाहते हैं, तो आपको करना क्या है, रात के समय में इस उपाय को करना है। रात के समय में आपको चांदी की कटोरी लेना है। चांदी की कटोरी कंपलसरी है। चांदी की कटोरी में आपको कपूर और लौंग जला दे। यह बहुत ही प्रभावशाली उपाय है और जो भी इस उपाय को करता है बस उसके घर में कहीं ना कहीं अचानक से धन लाभ की संभावनाएं जरूर ही मिलती है। साथ ही आपको शुक्रवार की रात को पांच कौड़ी तथा पांच लवंग, पांच कौड़ी तथा पांच लौंग को साफ लाल कपड़े में बांध करके माता लक्ष्मी के चरणों में रख दें। 24 घंटा में तक माता लक्ष्मी के चरणों पर रहने दें। उसके बाद से उस लाल कपड़े की जो पोटली है उसको उठा करके अपने तिजोरी में रख दे। बस दिन दूनी रात चौगुनी आपके घर में माता लक्ष्मी की कृपा बरसने लगेगी। माता लक्ष्मी का हमेशा के लिए वास हो जाएगा। लेकिन हाँ, घर में आपस में मन पर भी कंट्रोल करना है ताकि घर में किसी तरीके से लड़ाई झगड़ा नहीं होना चाहिए।
यदि आपके घर में सुख शांति नहीं बन रही हो, सकारात्मक ऊर्जा का कोई प्रभाव नहीं दिख रहा है, तो बस आपको घर में सकारात्मक ऊर्जा के लिए हर रोज घी में भिगो करके शाम के समय में यदि आप कपूर जला देते हैं तो पूरे घर में इसके धुएं को जरूरी दिखाइएगा। बस यदि आप इस काम को करते तो आपके घर में सुख शांति समृद्धि तथा सब कुछ जीवन में सफल होता हुआ दिखाई देगा। अगला नंबर की बात है जो बहुत ही खतरनाक तरीका है, यदि pati_patni के बीच में हमेशा झगड़ा रहता, उनके बीच में प्रेम नहीं रहता, उनके रिश्ते में दरार आती है, लेकिन इस उपाय को हर पत्नी को ही करना है। तो पत्नी क्या करे, पत्नी को एक कपूर लेकर के, पत्नी को कपूर लेकर के पति के तकिए के नीचे रख देना है। उसके बाद से रात भर तकिए के नीचे रहने के बाद सुबह ब्रह्म मुहूर्त में ही उठ करके उस कपूर को लेकर के सुबह में जल्दी से जला दे, ताकि कोई देखे नहीं या आपके पति की नजर नहीं पड़े। तो बस आपके जो pati_patni का जो रिश्ता में खोट आ रहा था, जो झगड़े हो रहे थे, धीरे धीरे आपका पति आपसे प्रेम करना शुरू कर देगा। अगला नंबर की बात है, आकस्मिक यदि दुर्घटना हो, आकस्मिक दुर्घटना हो तो आपको इस उपाय को करना है। सिंपल सा तरीका है, यदि आपको कहीं से अकाल मृत्यु का कारण दिख रहा है, कोई कह दिया, कोई कर रहा है, तो बस उस समय आपको दूसरा कुछ नहीं करना। रात में किस समय में आपको हनुमान चालीसा का पाठ करना है। वैसे सभी भक्तों को सोते समय एक बार हनुमान चालीसा का पाठ कर देने से आपके ऊपर कोई भी भूत प्रेत या नकारात्मक शक्तियां कुछ नहीं बिगाड़ पाती हैं। लेकिन यदि आपका आकस्मिक दुर्घटना का कारण दिख रहा है तो बस आपको हनुमान चालीसा का पाठ करना है रात को सोते समय, तो आपके जीवन से सारी के सारी इस प्रकार की समस्याएं खत्म हो जाएंगे। उसके बाद में रात को सोते समय भी यदि आप अपने कमरे में एक कपूर जला देते हैं तो बस वहां से सकारात्मक ऊर्जाओं का संचार हो जाता है। वैसे जिस भी रूम में, जिस भी कमरे में सुबह और शाम एक एक कपूर जलाया जाता है, उस घर में केवल सकारात्मक ऊर्जाओं का संचार ही रहता है। इस वजह से इस उपाय को जरूर करना चाहिए। सभी शिव भक्तों को या सभी जो भी बजरंग बली के भक्त हैं, सबको इस उपाय को करना चाहिए।